हम सभी पुराने जमाने के जहाज की पहिए की छवि जानते हैं। वे हमेशा बड़ी होती हैं, स्पोक्स और हैंडल के साथ और जहाज के पिछले हिस्से पर क्वार्टर डेक पर स्थित होती हैं, जहाँ नीले वस्त्र पहने अधिकारी उसके चारों ओर घूमते हैं, आदेश देते हैं। कभी कभी हमें एक अकेले आदमी को पहिए पर देखते हैं, जो धूप वाले दिन जहाज के मार्ग को स्थिर रखता है। कभी कभी हम पुरुषों की टीमों को जहाज को कठिन तूफान में सुरक्षित रखने की कठिनाई से जूझते हुए देखते हैं। हालाँकि जहाज के पहिए की छवि लोकप्रिय है, लेकिन बहुत से लोग यह जानना चाहते हैं कि वास्तव में यह कैसे जहाज को संचालित करता है। मैंने अपने आप से प्रश्न किया जब मैं पोर्ट्समथ के ऐतिहासिक डॉकयार्ड में HMS विजय का दर्शन कर रहा था, जो जॉर्जियन युग की पहली दर्जा की जहाज और नेल्सन की ट्राफलगर लड़ाई की प्रसिद्ध फ्लैगशिप है। एक सौ से अधिक तोपों और 3,500 टन विस्थापन के साथ वह उस समय का सबसे शक्तिशाली जहाज था। तो मैं निश्चित हूँ कि आप समझ सकते हैं कि एक विशाल जहाज को संचालित करना, विशेष रूप से झगड़ालू पानी या युद्ध में, जहाँ जहाज की पहिया एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है, कितना कठिन होता है। और पूरी बात, पूरी प्रक्रिया इस पर निर्भर है। एक अकेला टुकड़ा, एक टुकड़ा रस्सी का। जैसा कि दिखाई दे रहा है, विजय की पहिया वास्तव में दो पहियों का संगठन है, जिसमें एक बड़ी लकड़ी की सलाखा है। इसके चारों ओर लंबी रस्सी डेक के फर्श के दो छिद्रों से नीचे लपेटी गई है। आप देख सकते हैं, पहिया स्टारबोर्ड की ओर मुड़ने पर बाईं ओर की रस्सी ऊपर खींची और पहिए के चारों ओर घुमाई जाती है, वहीं दाईं ओर की रस्सी खुलकर नीचे गिरती है। जब पहिया पोर्ट की ओर मुड़ता है, बाईं रस्सी खुलती है और दाईं रस्सी घुमाई जाती है। ये सीधी बात है कि रस्सियों को खींचने और गिराने कैसे स्टीयरिंग में बदलता है, हमें इसे डेक के नीचे जाकर देखना होगा। पहिए के निचले हिस्से में, जहाज के दफ्तर में हम देखते हैं कि रस्सी सीधे नीचे जा रही है। आश्चर्यजनक यह था कि रस्सी जहाज के एक व्यस्त हिस्से के माध्यम से गुजर रही थी, पूरी तरह से प्रकट थी। इसके चारों ओर लकड़ी या धातु की केसिंग नहीं है, ये सीधे हवा में खुला हुआ है। यह छत से कमरे के माध्यम से और फिर फर्श पर मध्यगण डेक पर जारी रहता है और यहाँ रस्सी जहाज के रुद्दर से जुड़ती है। रस्सी छत से आती है और तुरंत विभाजित हो जाती है। रस्सी हर पक्ष पर छत से जहाज तक ले जाई जाती है। यहाँ इसे एक बार और घुमाया जाता है, कसकर नियंत्रित किया जाता है ताकि रस्सी स्थान से हट ना सके। इसे फिर दोगुना करके एक सुरक्षित ट्रैक में डाला जाता है। गोलाकार ट्रैक जहाज के केंद्र तक लूम्स के माध्यम से जहाज में वापस ले जाता है। ये वो लूप हैं जो बड़े काले बार से जुड़ते हैं। ये बार टिलर है जो स्वभावतः जहाज के बाहरी रुडर से जुड़ता है।
जैसे ही ऊपर का चक्र घुमाया जाता है, रस्सी का एक हिस्सा टिलर को खींचता है, जो डेक को लहराता है और रुडर को घुमाता है। यदि आप टिलर का उपयोग और डेक सफ़ाई के तरीके के बारे में जानना चाहते हैं तो वे सफ़ेद पोस्ट वास्तव में जहाज़ के विक्टोरियन योगदान हैं। वास्तव में सेल के तहत होने पर भी वहाँ उनका अनुपस्थिति होता है, इसलिए टिलर के मार्ग को ब्लॉक करने के लिए कुछ नहीं होता। जैसा कि आप देख सकते हैं, रूडर रस्सी के साथ समान पथ पर चलता है। अनियंत्रित होने या बुरी तरह से स्थान से बाहर गिरकर रस्सियाँ तोड़ने से रोकता है। मुझे समझ आता है कि अभी भी हमारे मन में यह चित्रण करना कठिन हो सकता है। रस्सियाँ विभिन्न दिशाओं में जा रही हैं और यह कैसे ऊपरी पहिए से जुड़ता है। मामले को सरल करने के लिए मैंने अपनी कला क्षमता का उपयोग करने का निर्णय लिया। आपको लग सकता है कि मैंने इस कला के लिए किसी पेशेवर कलाकार या इंजीनियरों की टीम को नौकरी दी है, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, ये सिर्फ़ मेरी अपनी रचना है। इस उदाहरण में जहाज़ को दाहिने स्टारबोर्ड की ओर मुड़ा जा रहा है। इसे करने के लिए हम जहाज़ की चक्की दाहिने मोड़ते हैं। इस प्रकार रस्सी का दाहिना सिरा नीचे गिरता है और बाईं सिरा चक्की के चारों ओर ऊपर खींचता है। जैसा कि गति बनी रहती है, आप इसे मेरे द्वारा बनाए गए हरे तीरों में देख सकते हैं, टिलर बाएँ खींचा जाता है। जैसे जहाज़ के बाहर रुडर टिलर से जुड़ता है, वह दाहिने ओर जाता है और जहाज़ स्टारबोर्ड मुड़ता है। यह एक बेहद सरल प्रणाली है और आप देख सकते हैं कि जहाज़ का संचालन वास्तव में एक पतली रस्सी के टुकड़े पर निर्भर करता है। जैसा उम्मीद हो सकता है, यह युद्ध के दौरान विशेष रूप से संवेदनशील होता है। चक्र को स्वयं ही नष्ट किया जा सकता है और उजागर रस्सी को भी किसी बिंदु पर काटा जा सकता है। वास्तव में, ट्राफलगर की लड़ाई में विजय का चक्र एक भटकी हुई कैनन गोली के टुकड़े से टूट गया। चालीस आदमी को वास्तव में लड़ाई से हटाकर तिलर की ओर जल्दी से ले जाना पड़ा, जहाँ उन्होंने इसे मैन्युअली आगे और पीछे हिलाया और आदेश उन्हें ऊपर से चिल्लाए गए। यह भी वही संगठनात्मक क्षण के पास था। जब एडमिरल नेल्सन को गोली लगी और उन्हें डेक के नीचे ले जाया जा रहा था तो उन्होंने जहाज़ की जीवन और कार्य क्षमता के लिए महत्वपूर्ण अस्थायी रस्सियाँ बांधने वालों को निर्देश दिए। लेकिन बेशक, अधिक या कम पूर्व औद्योगिक समाज में आप इससे अधिक जटिल प्रणाली की उम्मीद नहीं कर सकते। ध्यान दें, इस और अन्य सभी जॉर्जियन जहाज़ों की बहुसंख्यकता मशीनों नहीं, बल्कि हाथ से बनाई गई थी। हर लकड़ी का टुकड़ा किसी विशेष भूमिका के लिए कस्टम मेड होता है। 19वीं शताब्दी के मध्य तक हमें जहाज़ों के अधिक आधुनिक डिज़ाइन जैसे पहिए और रूडर के लिए लोहे की छड़ों, गियर्स आदि, जो एकल रस्सी की बजाय सब कुछ एक साथ रखते थे, नहीं देखेंगे।
इसे संभव बनाने के लिए एक पूरे युद्धपोत का निर्यात औद्योगिक पैमाने पर जटिल धातुकारी आवश्यक थी। 1860 में बनाई गई ब्रिटिश साम्राज्य की पहली लोहे की कड़ी युद्धपोत HMS योद्धा ने अपनी स्टीयरिंग के लिए रस्सी आधारित प्रणाली का उपयोग किया, जिसमें महत्वपूर्ण आकार का स्टीम इंजन था। इसमें वास्तव में कई डेक पर कई पहिए थे, जिसने विजय की तरह सिर्फ एक पहिए पर निर्भर होने की अपेक्षा ज्यादा सुरक्षा दी। यह बताता है कि किस प्रकार एक जहाज के पहिए और रूडर का नियंत्रण होता है, जिससे नेविगेशन संभव होता है। अगले पोर्ट्समथ दौरे पर हम एंकर और कैपस्टन के बारे में प्रश्न करेंगे, परंतु तब तक मैं हूं और रहूंगा, मेरे प्रिय दर्शक, आपका विनम्र और आज्ञाकारी सेवक।